हेलो दोस्तों, आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Job Bhandar को और साथ ही दबाएं इस बेल आइकन को। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए एक बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन फोर्स भर्ती 2020 के बारे में। इस भर्ती के अंतर्गत दो सौ छप्पन वैकेंसीज निकली है। जी हाँ दोस्तों, दो सौ छप्पन पदों पर यह भर्ती होने जा रही है और इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए कम से कम दसवीं या बारहवीं पास होना ज़रूरी है और अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट है चौदह सात दो हज़ार बीस। जी हाँ दोस्तों, आप इस भर्ती के लिए चौदह सात दो हज़ार बीस तक ही अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अगर आप इस भर्ती के लिए इंटरेस्टेड हो और अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने से पहले आपको जानना होगा कि अप्लाई करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना ज़रूरी है, आपको यहाँ पर कितनी सैलरी मिलने वाली है, सिलेक्शन आपका किस बेस पर होने वाला है, अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन फ़ी कितनी जमा करानी होगी, आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो, जो कि ये कंप्लीट डिटेल्स आगे इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक। दोस्तों, अब मैं आपको भारतीय वायुसेना भर्ती 2020 की complete details step by step provide कराने जा रहा हूं। तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाए। ऑर्गेनाइजेशन है Indian Air Force, बेंच है AFCAT 2 2020 बेंच, जिसको Air Force Common Admission Test भी कहा जाता है। पोस्ट है Flying Branch, Ground Duty, Ground Duty Technical और मेट्रोलॉजी। इन पोस्ट के लिए दो सौ छप्पन वैकेंसीज निकली है। दोस्तों, अगर बात की जाए एज लिमिट की, तो एज लिमिट यहाँ पर पोस्ट वाइज दे रखी है। Flying Branch के लिए बीस से चौबीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और ऑल अदर पोस्ट के लिए बीस से छब्बीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट काउंट होने वाली है फर्स्ट जनवरी 2021 तक। अप्लाई करने के लिए एजुकेशन में कम से कम दसवीं या बारहवीं या एनसीसी सर्टिफिकेट या ग्रेजुएट डिग्री या पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना ज़रूरी है। दोस्तों, एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर AFCAT एंट्री फ़ीस सभी कैंडिडेट के लिए दो सौ पचास रुपये रखी गई है, जबकि एनसीसी स्पेशल एंट्री और मेट्रोलॉजी एंट्री के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। एप्लीकेशन फ़ी जमा हो सकती है online mode और चलान के द्वारा। सिलेक्शन आपका Air Force Common Admission Test के द्वारा होने जा रहा है। दोस्तों, अगर सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप ऑफिशियल Notification भी चेकआउट कर सकते हो। सैलरी आपको मिलने वाली है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ। ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए स्टार्टिंग डेट है पंद्रह छः दो हज़ार बीस और लास्ट डेट है चौदह सात दो हज़ार बीस। जी हाँ दोस्तों, आप इस भर्ती के लिए पंद्रह छः दो हज़ार बीस से चौदह सात दो हज़ार बीस तक अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन फ़ी जमा कराने के लिए लास्ट डेट है चौदह सात दो हज़ार बीस। एग्जाम कंडक्ट होने वाला है उन्नीस नौ दो हज़ार बीस से बीस नौ दो हज़ार बीस तक। अप्लाई करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट है Indian air force dot N I C dot in. दोस्तों, ये थी इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी। अगर अब भी आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस भर्ती की नोटिफिकेशन पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। नोटिफिकेशन पीडीएफ का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने जा रहा हूँ। वहाँ से आप नोटिफिकेशन पीडीएफ डाउनलोड करके इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकते हो और फिर अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अप्लाई ऑनलाइन का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देने जा रहा हूँ। वहाँ से आप अप्लाई ऑनलाइन का लिंक ओपन करके इस भर्ती के लिए डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपके मन में अब भी इस भर्ती से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो या क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हो। दोस्तों, I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आने वाले हैं।